gk काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो सीरीज में लेकर आया हूँ। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना और वीडियो देखने के बाद आप ये जरूर बोलोगे वाह भाई क्या वीडियो बनाता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। आज मैं आपके लिए दस हज़ार gk gs की जो वीडियो सीरीज करवा रहा था उसका पार्ट थ्री वीडियो लेकर आया हूँ। मैं आपको हर पार्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट gk के क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपने फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लिए, एग्जाम में आपको ज़्यादातर क्वेश्चन मेरी वीडियो से ही मिलेंगे। फ्रेंड्स मैंने आपके लिए सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन लिए हैं, वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो आप एग्जाम से पहले ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। स्टार्ट कर लेते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, दो सागरों को मिलाने वाली संकीर्ण जलमार्ग को क्या कहा जाता है? सही आंसर है जल डमरू मध्य कहा जाता है दो सागरों को मिलाने वाली संकीर्ण जलमार्ग को। इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कील नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो आंसर है उत्तरी सागर को और बाल्टिक सागर को आपस में जोड़ता है कील नहर। अगला प्रश्न कर लेते हैं, इंग्लिश चैनल किन दो देशों के बीच में स्थित है? सही आंसर है इंग्लैंड और फ्रांस देश के बीच में इंग्लिश चैनल स्थित है। फ्रेंड्स आपको ना इंग्लैंड की राजधानी और फ्रांस की राजधानी भी बताना चाहिए। जो फ्रांस है फ्रेंड्स की राजधानी पेरिस है, यहाँ पे लिख देता हूँ। और फ्रेंड्स जो इंग्लैंड देश है इसकी राजधानी है लंदन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम में कई बार पूछा गया। फ्रेंड्स मैं आपको सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स यही क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप एग्जाम से पहले फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा के नाम से जाना जाता है? तो आंसर है जो हवाई द्वीप है इसे प्रशांत महासागर के चौराहा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सत्रहवीं समानांतर रेखा किन दो देश के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? तो आंसर है जो उत्तरी वियतनाम देश है और दक्षिणी वियतनाम देश है इसके बीच में सत्रहवीं समानांतर रेखा जो है वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। और फ्रेंड्स आपको ना उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम की राजधानी भी पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स जो उत्तरी वियतनाम है इसकी राजधानी है हनोई और जो दक्षिणी वियतनाम देश है इसकी राजधानी है साइगोन। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मेडिसिन रेखा किन दो देशों के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो आंसर है कनाडा देश और जो अमेरिका देश है इसके बीच में जो मेडिसिन रेखा है ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। फ्रेंड्स जो कनाडा देश है इसकी राजधानी भी आपको बताना चाहिए, एग्जाम में पूछा गया। इसकी राजधानी फ्रेंड्स होती है ओटावा, यहाँ पे लिख देता हूँ। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसको क्या बोलते हैं, तो आपको बताना चाहिए उसको हम रेड क्लिफ रेखा बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखता हूँ रेड क्लिफ रेखा जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। और फ्रेंड्स अगर आपसे ये पूछा जाए कि भारत और चीन के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन सी है, तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है वो है मैकमोहन रेखा। जो मैकमोहन रेखा है ये भारत और चीन के बीच में अंतर्राष्ट्रीय रेखा का नाम है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, उत्तरी अमेरिका के उच्चतम पर्वत का क्या नाम है? तो आंसर है जो माउंट मैकेनिल है ये उत्तरी अमेरिका के उच्चतम पर्वत का नाम है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व का कौन सा दे, ऐसा देश है जो यूरोप तथा एशिया दोनों महाद्वीप में स्थित है? तो आंसर है जो रूस देश है ये यूरोप महाद्वीप में भी स्थित है और एशिया महाद्वीप में भी स्थित है। और फ्रेंड्स ये अकेला देश ऐसा है। और फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स मैं आपको सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स यही क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और एक अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं अगले एग्जाम में फ्रेंड्स ये क्वेश्चन रिपीट होंगे।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व की सबसे बड़ी शुष्क मरुस्थल का क्या नाम है? तो आंसर है जो आटाकामा है, ये विश्व की सबसे बड़ी शुष्क मरुस्थल कहलाती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कोयले कोयले की सर्वोत्तम किस्म कौन सी होती है? तो आंसर है जो एंथ्रासाइट है, ये कोयले का सर्वोत्तम किस्म होता है और फिर इसमें 90 प्रतिशत तक कार्बन पाया जाता है, इसलिए हम इसको कोयले की सर्वोत्तम किस्म कहते हैं। और फ्रेंड जो क्वेश्चन नंबर नौ करवाया मैंने आपको, इसमें आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि जो सबसे शुष्क मरुस्थल आटाकामा है ये कौन से महाद्वीप में है? तो आपको बताना चाहिए दक्षिणी अमेरिका में। यहाँ पर लिख देता हूँ दक्षिणी अमेरिका में है शुष्क मरुस्थल आटाकामा, लिख देता हूँ दक्षिणी अमेरिका में है। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि कौन से देश में है दक्षिणी अमेरिका के, तो फ्रेंड्स वो है चिली में। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो आंसर है बांगर के नाम से जाना जाता है पुरानी जलोढ़ मिट्टी को। अगला प्रश्न कर लेते हैं, नई जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो आंसर है खादर के नाम से नई जलोढ़ मिट्टी को जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको 50 क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे मैं आपको यही क्वेश्चन एक बार फिर से रिवाइज भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सारे के सारे क्वेश्चन हमेशा के लिए इसी वीडियो में याद हो जाएं और आपको नोट्स बनाने की जरूरत ना पड़े। फ्रेंड्स जब मैं आपको फिफ्टी क्वेश्चन करवा दूंगा, रिवाइज भी करवा दूंगा, उसके बाद मैंने आपके दो क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। दोनों क्वेश्चन फ्रेंड्स वही हैं जो मैंने आपको फिफ्टी क्वेश्चन करवाए हैं। तो दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके जरूर देना है, इससे आपकी नॉलेज चेक हो जाएगी और जो मैंने आपको पढ़ाया वो रिवाइज भी हो जाएगा। अगला प्रश्न कर लेते हैं, लाल मिट्टी का रंग लाल किस कारण से होता है? तो आंसर है लोह ऑक्साइड के कारण जो लाल मिट्टी होती है उसका रंग लाल रंग का होता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व की सबसे विशाल ज्वालामुखी का क्या नाम है? तो आंसर है जो मोना लोआ है ये विश्व की सबसे विशाल ज्वालामुखी कहलाती है और फ्रेंड्स ये हवाई द्वीप में स्थित है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, किस महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? तो आंसर है जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है इसे नई दुनिया के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, बेकाल झील किस देश में स्थित है? तो आंसर है जो रूस देश है वहां पर बेकाल झील स्थित है। अपन जो रूस है इसकी राजधानी भी आपको बतानी चाहिए, रूस की राजधानी है मास्को। अगला प्रश्न कर लेते हैं, विश्व की सबसे बड़ी झील क्षेत्रफल की दृष्टि से का क्या नाम है? तो आंसर है जो कैस्पियन झील है ये विश्व की सबसे बड़ी झील है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील का क्या नाम है? तो आंसर है जो सुपीरियर झील है ये विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कहलाती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस सागर में सबसे अधिकतम लवणता पाई जाती है? तो आंसर है जो मृत सागर है यहाँ पे सबसे अधिकतम लवणता पाई जाती है। अगला प्रश्न हमारा है, फोबोस और डीमोस किस ग्रह के दो उपग्रह हैं? तो आंसर है जो मंगल ग्रह है इसके दो उपग्रह हैं फोबस और डीमोस। फ्रेंड्स आपको बताना चाहिए जो मंगल ग्रह है इसे हम लाल ग्रह के नाम से भी जानते हैं, यहाँ पे देता हूँ लाल ग्रह के नाम से भी जानते हैं मंगल ग्रह को। और फ्रेंड्स ये जो हमारे मंगल ग्रह है ये हमारे सौरमंडल का चौथा ग्रह है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, सूर्य जो एक गैसीय गोला है मुख्यतः किन गैसों से मिलकर बना है? तो आंसर है हाइड्रोजन और हीलियम से मुख्यतः बना है सूर्य। और फिर आपको बताना चाहिए जो सूर्य है इसमें हाइड्रोजन गैस जो होती है वो इकहत्तर प्रतिशत होती है और जो हीलियम है वो सत्ताईस प्रतिशत तक होती है।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, मास्को जो कि रूस में है, रूस का शहर है, किस नदी के किनारे स्थित है? तो आंसर है मॉस्कोवा नदी के किनारे स्थित है रूस का मास्को शहर। अगला प्रश्न कर लेते हैं, अंकारा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो आंसर है किजिल के किनारे स्थित है अंकारा शहर। जो अंकारा है ये तुर्की का एक देश है, ठीक है, तुर्की का एक शहर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तथा भारत का पहला वॉइसराय कौन था? तो आंसर है जो लॉर्ड कैनिंग था, ये भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और भारत का पहला वॉइसराय था। और फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि जो भारत का पहला गवर्नर जनरल था वो विलियम बेंटिक था, ठीक है। यहाँ पर लेता हूँ लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था वो भारत का पहला गवर्नर जनरल था। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस वायसराय ने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की थी? तो आंसर है जो लॉर्ड रिपन है, इसने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत करी थी। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, रोलेट एक्ट 1919 किस वायसराय के कार्यकाल में पास हुआ था? तो आंसर है जो लॉर्ड चैम्सफोर्ड था, इसके कार्यकाल में जो रोलेट एक्ट था ये पास हुआ था। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, मेरे और भी यूट्यूब चैनल है, अगर आपने मैथ्स और रीजनिंग पढ़ना है बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का तो आपको आना पड़ेगा Ravi study I Q maths पे। और फ्रेंड्स मेरा एक इंग्लिश का चैनल भी है जहाँ यहाँ पे हिंदी भी पढ़ाया जाता है, वो है Ravi study I Q English. और फ्रेंड्स एक मेरा मोटिवेशन चैनल भी है, वो है रवि बॉस, यहाँ पे आपको मोटिवेशन की वीडियो और टेक की वीडियो अपलोड की जाती है। तो फ्रेंड्स आप तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स आप मुझसे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे भी बात कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वो है Ravi study I Q G K। तो फ्रेंड्स इसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किसने 1921 ईस्वी में हड़प्पा स्थल की खोज की थी? तो आंसर है जो दयाराम साहनी थे, इन्होंने 1921 में हड़प्पा स्थल की या बोलो हड़प्पा सभ्यता की खोज करी थी। अगला प्रश्न कर लेते हैं, मोहनजोदड़ो स्थल या बोलो मोहनजोदड़ो सभ्यता की खोज 1922 में किसके द्वारा की गई थी? तो आंसर है जो राखाल दास बनर्जी थे, ठीक है, जिनको हम आर डी बनर्जी के नाम से भी जानते हैं, ये इन्होंने मोहनजोदड़ो सभ्यता की खोज करी थी 1922 में। अगला प्रश्न कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों का प्रवेश व स्थापना का वर्णन है? तो आंसर है जो अनुच्छेद दो है, इसमें अनुच्छेद दो जो है संविधान का, इसमें नए राज्यों के प्रवेश व स्थापना का वर्णन दिया गया है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, नए राज्यों का गठन अथवा उसकी सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसके पास है? तो आंसर है संसद के पास नए राज्यों का गठन अथवा उसकी सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार है। अगला प्रश्न हमारा है, संविधान के किस संशोधन द्वारा सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला है? तो आंसर है संविधान का जो पैंतीसवां संविधान संशोधन है, इसमें सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा लेने से वह व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा? तो आंसर है संविधान का जो अनुच्छेद नौ है उसमें यह बताया गया है कि अगर कोई अगर कोई भी नागरिक विदेशी राज्य की नागरिकता लेता है स्वेच्छा से तो वह भारत का नागरिक नहीं कहलाएगा।
अगला प्रश्न कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है? तो आंसर है संविधान का जो अनुच्छेद सत्रह है इसके द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के महान्यायवादी के बारे में बताया गया है? तो आंसर है संविधान का जो अनुच्छेद छिहत्तर है इसमें भारत के महान्यायवादी के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, प्रकाश किस प्रकार की तरंगे हैं? तो आंसर है एक तरह की अनुप्रस्थ तरंगे हैं प्रकाश। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस उपकरण का प्रयोग गाड़ी द्वारा चली गई दूरी मापने के लिए किया जाता है? तो आंसर है जो ऑडोमीटर यंत्र होता है इसके द्वारा हम गाड़ी द्वारा चली गई दूरी मापने के लिए प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न कर लेते हैं, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो आंसर है विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी रोग होता है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध पुस्तक जंगल बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो आंसर है रुडयार्ड किपलिंग द्वारा प्रसिद्ध बुक जंगल बुक लिखी गई है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? तो आंसर है मैग्नीशियम धातु जो है वो क्लोरोफिल में पाया जाता है। फिर जो मैग्नीशियम होता है इसका जो फ्रेंड सिंबल होता है वो एम जी होता है। और फ्रेंड्स अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है, जिसके कारण जो मनुष्य का रंग, जो खून होता है उसका रंग लाल होता है, उसमें कौन सा धातु पाया जाता है? तो आपको पता चाहिए उसमें लोहा धातु पाया जाता है हीमोग्लोबिन में, और और जो क्लोरोफिल है इसमें मैग्नीशियम धातु पाया जाता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, इंटरनेट में प्रयोग होने वाला कंप्यूटर भाषा कौन सा है? तो आंसर है इसका जावा जो है ये इंटरनेट में प्रयोग होने वाला कंप्यूटर भाषा है या आप बोलो कंप्यूटर लैंग्वेज है जो कि इंटरनेट में प्रयोग होता है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, कंप्यूटर डाटा स्टोर करने और गणनाएं करने के लिए किस नंबर सिस्टम का प्रयोग करता है? तो आंसर है बाइनरी नंबर का प्रयोग करता है कंप्यूटर डाटा स्टोर करने में और गणनाएं करने में। अगला प्रश्न हमारा है, किस तारे का रंग, किसी तारे का रंग किससे निर्धारित होता है? तो आंसर है तारे के तापमान से किसी भी तारे का रंग निर्धारित होता है। और फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए, अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि किस रंग के तापमान, किस रंग के तारे का तापमान सबसे ज़्यादा होता है, तो आपको पता होना चाहिए जो नीले रंग का तारा होगा उसका जो तापमान होगा फ्रेंड्स वो सबसे ज़्यादा होगा, और ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, इंसुलिन रक्त में किसकी मात्रा को नियंत्रित करता है? तो आंसर है ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है इंसुलिन। अगला प्रश्न कर लेते हैं, तारों का टिमटिमाना वायुमंडल के किस प्रक्रिया द्वारा होता है? तो आंसर है प्रकाश का अपवर्तन जो है प्रक्रिया है, इसके द्वारा जो तारे हैं वो टिमटिमाते हुए हमें नजर आते हैं। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किस यंत्र का प्रयोग हृदय संबंधी असमानताओं का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो आंसर है जो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ है, जिसे कि हम ईसीजी भी बोलते हैं, इस यंत्र का प्रयोग करके हृदय संबंधी असमानताओं का पता लगाया जाता है। अगला प्रश्न है, घरों में प्रयोग होने वाले नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? तो आंसर है सोडियम क्लोराइड जो है ये घरों में प्रयोग होने वाले नमक का रासायनिक नाम है। और फिर जो सोडियम क्लोराइड होता है इसको हम NaCl भी बोलते हैं, ये इसका फॉर्मूला होता है।
अगला प्रश्न है, भारी जल का रासायनिक नाम क्या होता है? तो आंसर है ड्यूटेरियम ऑक्साइड जो है ये भारी जल का रासायनिक नाम कहलाता है। और फ्रेंड जो ड्यूटेरियम ऑक्साइड है इसे हम डी टू ओ भी बोलते हैं, ये इसका ये इसका फॉर्मूला है। अगला प्रश्न कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, वोटिंग के दौरान प्रयुक्त होने वाली स्याही किस रसायन की बनी होती है? तो आंसर है सिल्वर नाइट्रेट की बनी होती है वोटिंग के दौरान प्रयुक्त होने वाली स्याही। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का मतलब ये था, आप कभी भी जब चुनाव में वोट देने जाते हो तो आपकी उंगलियों के ऊपर ना एक नीले रंग का स्याही से मार्क किया जाता है। फ्रेंड्स ये ना सिल्वर नाइट्रेट का बना होता है, इसीलिए फ्रेंड्स ये काफ़ी देर तक ना छूटता नहीं है पानी से। अगला प्रश्न कर लेते हैं, किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो आंसर है जो अलबरूनी है किताब उल हिंद के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस दिन भारतीय मतदाता दिवस मनाया जाता है? तो आंसर है 25 जनवरी को भारतीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और फ्रेंड्स मैंने आपको ये 50 क्वेश्चंस करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये सारे के सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको ये 50 क्वेश्चन करवा दूंगा उसके बाद मैंने आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट भी है, लेकिन टेस्ट लेने से पहले मैं आपको यही पचास क्वेश्चन एक बार फिर से रिवाइज भी करवाने वाला हूँ, ताकि फ्रेंड्स आपको सारे के सारे क्वेश्चन इसी वीडियो में हमेशा के लिए याद हो जाएँ और अच्छे से समझ आ जाएँ। और उसके बाद मैं आपसे दो क्वेश्चन का टेस्ट लूँगा, उसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके फिर देना है। और फ्रेंड्स ये gk को याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है। हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना रिवीजन पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, दो सागरों को मिलाने वाली संकीर्ण जलमार्ग को क्या कहा जाता है? तो आंसर है जल डमरू मध्य कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कील नहर कील नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? सही आंसर है उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को। इंग्लिश चैनल किन दो देशों के बीच स्थित है? तो आंसर है इंग्लैंड और फ्रांस। किस द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है? तो आंसर है हवाई द्वीप को। सत्रहवीं समांतर रेखा किन दो देश के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? तो आंसर है उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम। मेडिसिन रेखा किन दो देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो आंसर है कनाडा और अमेरिका। उत्तरी अमेरिका के उच्चतम पर्वत का क्या नाम है? तो आंसर है माउंट मैकेनिल। विश्व का कौन सा ऐसा देश है जो यूरोप तथा एशिया दोनों महाद्वीप में स्थित है? तो आंसर है रूस। विश्व की सबसे बड़ी शुष्क मरुस्थल का क्या नाम है? आंसर है आटाकामा। कोयले की सर्वोत्तम किस्म कौन सी होती है? आंसर है एंथ्रासाइट नब्बे प्रतिशत कार्बन। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? आंसर है बांगर। नई जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? आंसर है खादर। लाल मिट्टी का रंग लाल किस कारण से होता है? आंसर है लो ऑक्साइड के कारण। विश्व की सबसे विशाल ज्वालामुखी का क्या नाम है? आंसर है मोना लोआ हवाई द्वीप। किस महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? आंसर है उत्तरी अमेरिका। बेकाल झील किस देश में स्थित है? आंसर है रूस देश में। विश्व की सबसे बड़ी झील क्षेत्रफल की दृष्टि से का क्या नाम है? आंसर है कैस्पियन झील। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील का क्या नाम है? आंसर है सुपीरियर झील। किस महासागर में सबसे अधिकतम लवणता पाई जाती है? आंसर है मृत सागर। फोब्स और डीमोस किस ग्रह के दो उपग्रह का नाम है? आंसर है मंगल ग्रह।
सूर्य जो एक गैसीय गोला है मुख्यतः किन गैसों से मिलकर बना है? आंसर है हाइड्रोजन इकहत्तर प्रतिशत और हीलियम सत्ताईस प्रतिशत। मास्को शहर किस नदी के किनारे स्थित है? आंसर है मॉस्कावा। अंकारा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? सही आंसर है किजिल। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तथा भारत का पहला वायसराय कौन था? आंसर है लॉर्ड कैनिंग। किस वायसराय ने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत करी थी? आंसर है लॉर्ड रिपन। रॉलेट एक्ट 1919 किस वायसराय के कार्यकाल में पास हुआ था? आंसर है लॉर्ड चैम्सफोर्ड। किसने 1921 में हड़प्पा स्थल की खोज की थी? आंसर है दयाराम साहनी। मोहनजोदड़ो स्थल की खोज 1922 में किसके द्वारा की गई थी? आंसर है रखाल दास बनर्जी। संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों का प्रवेश व स्थापना का वर्णन है? आंसर है अनुच्छेद दो। नए राज्यों का गठन अथवा उसकी सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसके पास है? आंसर है संसद। संविधान के किस संशोधन संशोधन द्वारा सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला? आंसर है पैंतीसवें। संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा लेने से पर वो भारत, वह व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा? आंसर है अनुच्छेद नौ। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है? आंसर अनुच्छेद सत्रह। संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के महान्यायवादी के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद छिहत्तर। प्रकाश किस प्रकार की तरंगे हैं? आंसर है अनुप्रस्थ तरंगे। किस उपकरण का प्रयोग गाड़ी द्वारा चली गई दूरी मापने के लिए किया जाता है? आंसर है ओडोमीटर। अगला प्रश्न हमारा है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? आंसर है विटामिन सी। प्रसिद्ध पुस्तक जंगल बुक किसके द्वारा लिखी गई है? आंसर है रुडयार्ड किपलिंग। क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? आंसर है मैग्नीशियम। इंटरनेट में प्रयोग होने वाला कंप्यूटर भाषा कौन सा है? आंसर है जावा। कंप्यूटर डाटा स्टोर करने और गणनाएं करने के लिए किस नंबर सिस्टम का प्रयोग करता है? आंसर है बाइनरी। किसी तारे का रंग किससे निर्धारित होता है? आंसर है तारे के तापमान से। इंसुलिन रक्त में किसकी मात्रा को नियंत्रित करता है? आंसर है ग्लूकोज। तारों का टिमटिमाना वायुमंडल के किस प्रक्रिया द्वारा होता है? आंसर है प्रकाश का अपवर्तन। किस यंत्र का प्रयोग हृदय संबंधी असमानताओं का पता लगाने के लिए किया जाता है? आंसर है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ ईसीजी। घरों में प्रयोग होने वाले नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? आंसर है सोडियम क्लोराइड। भारी जल का रासायनिक नाम क्या होता है? आंसर है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। वोटिंग के दौरान प्रयुक्त होने वाली स्याही किस रसायन की बनी होती है? आंसर है सिल्वर नाइट्रेट। किताब उल हिंद के लेखक कौन है? आंसर है अल बरूनी। किस दिन भारतीय फ्रेंड्स मैंने आपको ये 50 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद मैंने आपको यही क्वेश्चन एक बार फिर से रिवाइज भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सारे के सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको 50 क्वेश्चंस करवा दूंगा रिवाइज भी करवा दूंगा। उसके बाद मैं आपको फ्रेंड्स यही क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का मैं टेस्ट लेने वाला हूँ। तो दो क्वेश्चन वही हैं जो मैंने आपको ऊपर करवाए हैं। तो फ्रेंड्स दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके जरूर देना है। पहला क्वेश्चन है, किस द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है? दूसरा है, मेडिसिन रेखा किन दो देशों के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? फ्रेंड्स आपने मुझे दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके जरूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर मिल जाए। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ मेरे और भी यूट्यूब चैनल है। मेरा चैनल है मैथ्स का, जिसमें आपको मैथ्स की और रीजनिंग की कोचिंग दी जाती है। फ्रेंड्स ये है Ravi study I Q maths. और फ्रेंड्स अगर आपने इंग्लिश और हिंदी पढ़नी है बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल की, फ्रेंड्स वो है Ravi study I Q English. और एक फ्रेंड्स मेरा मोटिवेशन चैनल है, टेक चैनल है फ्रेंड्स, वो है रवि बॉस। तो फ्रेंड्स आप इस तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी डाउट है किसी क्वेश्चन में तो फ्रेंड्स आप मुझसे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे बात कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वो है Ravi study I Q G K। तो फ्रेंड्स इस पेज को भी आप लाइक कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादातर शेयर कर दीजिए अपने फैमिली में, अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि फ्रेंड्स उनको भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाए। और फ्रेंड्स अगर आप ये सोचते हो कि अगर हम दिल्ली जाएंगे तो ही हमारा एग्जाम क्लियर होगा, तो फ्रेंड्स आप इस भ्रम को निकाल दो, क्योंकि हमारे चैनल पे जो भी पढ़ाया जा रहा है बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया जा रहा है, वही पढ़ाया जा रहा है जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। और फ्रेंड्स अब बाकी वीडियोस के बाकी वीडियोस के लिए इस प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको पूरी वीडियोस मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.